कुछ लोग जब गुस्सा आता है तो बात की खाल निकाल देते हैं, उसमें से बाल की खाल निकाल देते हैं।
बाल की खाल निकाल देते, बिल्कुल
वो उस चीज़ को इतना बड़ा बना देते हैं, शायद वो बात इतनी बड़ी हो भी ना, लेकिन उसे इतना बड़ा बना दिया जाता है कि रिलेशनशिप के मायने ही नहीं रहते, फिर फिर सब कुछ बिखर जाता है।
बिल्कुल।
तो गुस्सा, इस इमोशन के बारे में अगर आप हमें कुछ बता सके।
हाँ, बहुत ही बढ़िया बात बता रही हैं अनाइका। गुस्सा एक ऐसा इमोशन है जो सब आजकल ऑलमोस्ट मैं मैं नहीं समझता हूँ कि छोटा बच्चा भी हो ना, अगर उससे भी खिलौने छीने जाए तो आपने देखा होगा कि उसका <laughs> सो, ये और लोग कई बार समझते हैं इट इज़ नेचुरल, जबकि रियलिटी कुछ और ही है।
बहुत गुस्सा आ जाता है उन्हें, बहुत। राइट,
तो इसमें दो इसके पक्ष आते हैं। पहला ये पक्ष ये है कि गुस्सा, you know what are the reasons how you know it originates.
anger आता है,
तो कई बार ऐसा होता है कि हमने कोई लक्ष्य रखा रहता है और अगर उस लक्ष्य में कोई विघ्न बनता है तब गुस्सा आ जाता है।
राइट,
कई बार ऐसा होता है कि हम पहले से फ्रस्ट्रेटेड हैं और किसी ने हल्का सा बस आ, कहते हैं ना कि हल्का सा बस हमें टच किया एंड द थिंग स्टार्टेड, ये भी होता है।
राइट,
कई बार ऐसा होता है कि हमने कुछ अपने रूल्स बनाए रहते हैं, सेल्फ क्रिएटेड रूल्स, जैसे इन सभी को सच बोलना चाहिए, और उस सेल्फ क्रिएटेड रूल्स को या तो मैं स्वयं उल्लंघन करता हूँ या तो कोई सामने वाला उल्लंघन करता है, तब भी हमें गुस्सा आ जाता है कि मुझे हमेशा सच बोलना चाहिए।
जी, राइट, ट्रू,
अच्छी बात है, सच बोलना ही चाहिए, लेकिन अगर उस रूल्स को हमने एकदम रिजिडली पकड़ा हुआ है और किसी ने अगर थोड़ा भी झूठ हुआ बोला तो मुझे ज़रा भी झूठ बर्दाश्त नहीं होता, you know we start reacting.
right,
तो ये ये भी एक रूट कॉज होता है गुस्से का। बट ये तो ठीक है, ये तो हमने कुछ चीज़ें बताई, सिचुएशंस जब हमें गुस्सा आने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ये मैंने कॉमन थीम दी है, स्टोरीज बहुत सारी हो सकती हैं।
राइट.
लेकिन अगर हम बात करें उसका एक ओरिजिन कहें गुस्से का, तो गुस्से में भी ना एक प्रकार का ना नेगेटिव प्लेजर, इंद्रिय सुख छिपा रहता है।
हम्म,
अभी आप शायद सोच रहे होंगे गुस्से में प्लेजर ऐसे कैसे हो सकता है? गुस्से के बाद
जो जो गुस्सा कर रहा है या जो गुस्सा सहन कर रहा है?
जो गुस्सा कर रहा है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ।
अच्छा, जो गुस्सा कर रहा है, ओके,
यस, क्योंकि अभी आप बोलेंगे प्लेजर, प्लेजर कैसे हो सकता है?
हम्म,
क्योंकि एक you know गहन अगर हम अध्ययन करें तो जैसे हमने बताया था पांच विकार, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, है ना।
जी,
गीता में तो क्रोध को महाशत्रु माना गया है, काम और क्रोध को।
जी,
और गीता में तो यहाँ तक कह दिया गया कि काम से क्रोध की उत्पत्ति, और भी बहुत गहराई है।
जी,
पर अगर हम क्रोध की बात करें, आ, कई बार क्या होता है कि you know जब गुस्सा आता है हमें तो हम क्या करते हैं, एक क्षणिक विजय का अनुभव करते हैं कि मैंने उसको मतलब बता दिया कि मैं क्या हूँ।
जी, जी,
तो वो क्षणिक pleasure, just to get that momentary pleasure, हम वो गुस्से कर बैठते हैं।
right,
तो गुस्से के पीछे ये मोमेंटरी प्लेजर भी है।
जी,
और इस गुस्से के पीछे अगर ऑब्जर्व किया जाए तो बाहर से तो ये गुस्सा दिख रहा है, लेकिन उसके पीछे जो ड्राइविंग फोर्स है वो है हमारा सटल ईगो, अभिमान।
Okay.
Because I want to prove something, yes I am right, these are my standards and you have to behave accordingly.
Right.
आपको ऐसा ही जो है बर्ताव करना है। तो हमें बाहर से दिखाई देता है गुस्से की शक्ति, लेकिन उस शक्ति के पीछे एक negative energy that is ego कहीं ना कहीं ऑपरेट हो रहा है।
ओके.
और just to get some momentary pleasure of victory, क्षणिक विजय प्राप्त करने के लिए हम अपना आपा खो बैठते हैं और संबंध बिगाड़ बैठते हैं।
ब्रदर, यहाँ पर एक सवाल आता है, अ, ऐसे कहा जाता है कि सिग्निफिकेंस ये भी एक तरीके का रिक्वायरमेंट होता है, राइट?
जी। जी करेक्ट।
आज अगर मैं सिग्निफिकेंट फील करने के लिए गुस्सा करती हूँ तो वो भी एक तरीके का अवगुण है, राइट?
हम्म।
लेकिन सिग्निफिकेंस को हम पॉजिटिवली कैसे फुलफिल कर सकते हैं, ये मैं जानना चाहती हूँ। क्योंकि देखिए, भले ही हम कितना भी बोल दें कि हमें ये करना चाहिए, हमें वो करना चाहिए, हमें गुस्सा नहीं करना चाहिए, हमें सबको प्यार से बात करनी चाहिए, बट हम भी तो कुछ एक्सपेक्टेशंस रखते हैं, राइट?
बिल्कुल।
लाइफ को लेकर के हमारी भी कुछ एक्सपेक्टेशंस हैं और वो सिग्निफिकेंस हम ज़रूर चाहेंगे, लेकिन वो सिग्निफिकेंस को हम पॉजिटिवली कैसे भर सकते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
कुछ ऐसी चीज़ें जो आप हमें टिप्स दे सकते हैं कि अपने सिग्निफिकेंस को हम पॉजिटिवली भरें ताकि हमें लोगों पे गुस्सा ज़्यादा ना आए और हम गुस्से के थ्रू जो प्लेजर क्रिएट करके जो सिग्निफिकेंस फील करना चाह रहे हैं वो हम ना करें।
हाँ अनायका, क्या होता है कि जैसे हमने बताया कि जहाँ पे ईगो होता है वहाँ पे खालीपन है, और जब तक वो खालीपन रहेगा तब तक ईगो बरकरार रहेगा, तब तक गुस्सा भी बरकरार रहेगा।
राइट, राइट, राइट,
पर मैं समझता हूँ कि हम सिग्निफिकेंस जिसे आप कह रहे हैं ना, कई बार लोग उस फॉल्स इमेज को सिग्निफिकेंस समझ लेते हैं, उस फॉल्स इमेज को सिग्निफिकेंस मान लेते हैं, तो उस इमेज के आधार पे कुछ भी करेंगे तो प्रॉब्लम होने वाली ही है।
ओके, राइट,
लेकिन मैं मैं समझता हूँ कि ज़्यादा लोग इस बात पे जोर देते हैं कई बार, भले हम स्पिरिचुअलिटी में बताते भी हैं, तो ज़्यादा इस बात पे जोर देते हैं कि भाई साहब आप गुस्से की तो बातें कर रहे हैं, बट क्या ऐसा पॉसिबल है कि मैं किसी ऑर्गेनाइजेशन को रन कर रहा हूँ और लोग मेरा अंडू एडवांटेज ले रहे हैं तो मैं ऐसे ही छोड़ दूँ?
राइट,
या अगर मान लीजिए मैं स्कूल टीचर हूँ और मैं कहूँ कि नहीं आज के बाद तो मैं बहुत शांत रहूँगी, तो you will imagine what will happen. सब बच्चे एक जैसे होते नहीं हैं और कुछ शरारती बच्चे, मतलब you know what will happen, you can easily imagine that.
right, right,
तो ये मैनेजमेंट में भी ये प्रॉब्लम्स आती हैं कि अगर हम बहुत शांत रहते हैं तो लोग हमारी बात नहीं मानते हैं, तो उनको लगता है कि नहीं यहाँ पे गुस्सा जो है ना वैलिड है, बट रियलिटी कुछ और है।
राइट,
एक ऐसा भी तरीका है जिससे हम बिना गुस्सा किए हुए भी काम निकाल सकते हैं, और बड़ा आसान तरीका है।
ओके,
वो एक मुझे कहानी याद आ जाती है, एक पुरानी कहानी लोग बताते हैं ना कि एक, बताते हैं कि एक सांप संत के पास जाता है, कहता है कि लोग मुझे बहुत परेशान कर रहे हैं, तो संत बोलते हैं कि ठीक है तुम डराओ लेकिन काटो मत।
जी, राइट,
और वो बेचारा क्या करता है, कुछ टाइम के बाद वो सांप जो है बहुत ही ज़ख्मी होकर आता है संत के पास कि देखो मैंने किसी को काटा नहीं तो लोगों ने क्या किया, बच्चों ने मुझ पर बहुत पत्थर फेंके।
हम्म,
तो संत उसे बताते हैं कि मैंने तुम्हें काटने के लिए मना किया था, फुफकारने के लिए या डराने के लिए मना नहीं किया था।
ओके।
तो कहने का मतलब क्या है, स्टोरी के पीछे मोटिव ये है कि अगर हमें लगता है कि लोगों के सामने स्ट्रिक्ट होना पड़ता है तो हम एक एक्टिंग कर सकते हैं कि जिससे हम थोड़ी सी आवाज़ को मॉड्यूलेट कर रहे हैं, जिसमें हम सामने वाले को ये मैसेज कन्वे कर रहे हैं कि I am not feeling comfortable जो आप कर रहे हैं। तो उससे क्या होता है, सामने वाले को एक मैसेज भी पहुंच जाता है और मेरी मेंटल स्टेट भी अंदर से क्या है, बर्फ़ की तरह शीतल है।
ओके.
तो इसमें हमें एक्टिंग लर्न करनी पड़ती है। मैं मेरे साथ मुझे याद है, मैं अपना अनुभव शेयर करना चाहूँगा इस विषय में।
जी।
आ, जब शुरू शुरू के दिनों में जब हम आईटी कंपनी में ज्वाइंट हुए थे तो एक मैनेजर था and we we had joined as a consultant.
Right.
तो उसको काम निकलवाना होता था। तो क्या करता था कि अभी एक सेकंड में वो ऐसे कुछ बोल देगा जिससे हम बहुत सीरियस हो जाएंगे और अगले पल इतना हंसेगा, तो हमेशा वो कंफ्यूज रखता था। तो हमें समझ में नहीं आता था कि वेदर ही इज़ एंग्री और whether he is you know in which state he is.
या
कहने का मतलब था वो शक्ति, लव और लॉ दोनों का बैलेंस करके चलता था। तो सार ये है कि एक होता है गुस्सा करके हमने काम निकलवाया और एक होता है कि हमने सिर्फ एक हल्की सी एक्ट की जिसमें हमने थोड़ी सीरियसनेस दिखाई, उससे भी हमारा काम निकल गया।
राइट राइट।
दोनों में काम निकल रहा है। लेकिन पहले वाले केस में क्या हो रहा है, मैंने अपनी मेंटल स्टेट बिगाड़ी फिर काम बना, और दूसरे वाले केस में क्या हो रहा है, मेरी मेंटल स्टेट बहुत शांत है, मैंने सिर्फ एक ड्रामा प्ले किया, एक एक्ट किया ताकि सामने वाले को एक जस्ट मैसेज आए कि he is not feeling comfortable, I should be in my boundaries.
Brother, ये जो आप कह रहे हैं कि हमें एक्ट करना चाहिए कि मे बी अपने इमोशंस को उन तक पहुंचाना है कि भैया हम ये फील कर रहे हैं या आपको इस तरह से ये करना चाहिए एंड या this is the process that I am looking for.
मैं फिर से करेक्ट करूंगा, इसमें हमें अपने इमोशन को नहीं, हमारा इमोशन तो एकदम शीतल और शांत है, बट बाहर से केवल हम एक ड्रामा प्ले कर रहे हैं।
राइट. नहीं ब्रदर, पता है क्या होता है कि सब लोग ड्रामा नहीं कर सकते।
बिल्कुल बिल्कुल, we have to learn.
So everyone can not be, you can not, या and I believe that this is something that will create duality.
<laughs> हम्म जी
मुझे ऐसा लगता है कि जब हम uh, किसी के सामने एक्ट करते हैं कि जो हम फील कर रहे हैं वो हम सिर्फ दिखा नहीं रहे और हम उनको एक अलग इमेज दिखा रहे हैं कि भाई मैं बहुत सीरियस हूँ अभी, take me seriously.
जी। Correct. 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 Hmm
In a way आप एंगर को एक डायरेक्शन दे रहे हैं, जस्टिफाई कर रहे हैं, एट the same time एक डायरेक्शन दे रहे हैं कि भाई मैं एक्ट कर रहा हूँ।
जस्टिफाई कर रहे हैं, okay ओके हम्म
तो ये आप खुद को फील करने के लिए ये बता रहे हैं कि मैं एक्ट कर रहा हूँ, बट रियलिटी ये है कि आप एंगर को सिर्फ गाइड कर रहे हैं जो मुझे फील हो रहा है।
अच्छा, गुड गुड
सेकेंड थिंग, जब आप किसी सिचुएशन में होते हैं उस मोमेंट पर वो बुली भी लगता है, इन अ वे आप बुली कर रहे हैं क्योंकि आप जो फील कर रहे हैं वो आप बता नहीं रहे हैं और आप कुछ एक्ट कर रहे हैं।
जी, यस करेक्ट जी जी।
इन दोनों के बीच में क्या सही है?
बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन पूछा you know Anaika, क्योंकि बहुत से लोग कंफ्यूज होंगे कि एक तरफ अंदर कुछ और है और बाहर कुछ और है।
राइट
तो जो हम ड्यूअलिटी की बात कर रहे थे कि हम एक्ट कुछ और कर रहे हैं और हम मेंटल स्टेट हमारी डिफरेंट है, तो इस केस में अनाइका हमें ये देखना होगा कि इसके पीछे हमारा इंटेंशन क्या है।
राइट.
हमारा इंटेंशन कोई अपने मतलब या स्वार्थ पूर्ति के लिए नहीं है, लेकिन एक ड्यूटी जो सामने वाले को दी जा रही है, जो उसका कर्तव्य है, अपने कर्तव्य से विचलित हो रहा है, इस विचलित पने को कहीं ना कहीं उसको ट्रैक पे लाने के लिए मैं उस इंटेंशन से, एक नेक भावना के कारण मैं ये ड्यूअलिटी कर रहा हूँ, वरना मेरा तो उस आत्मा के प्रति असीम प्यार है, लेकिन कई बार डिसिप्लिन में लाने के लिए मैं प्रयोग कर रहा हूँ, तो इसलिए उसे हम ड्यूअल सिचुएशन को हम ऐसे नहीं कह सकते कि नहीं है।
जी। राइट
तो ये समझना हमें बहुत ज़रूरी है कि हमें लग रहा है कि ड्यूअलिटी है, but in reality this duality is for a good cause.
राइट right.
तो अगर इस प्रकार का मेंटेन करते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ऐसे नहीं कि हर बार आदमी अंडू एडवांटेज करेगा, हाँ जितनी बार कर रहा है तब, इसके बाद भले आप उससे प्रेम से मिले, प्रेम से पेश आए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि अगर हमने थोड़ा बहुत भी शक्ति रूपा या थोड़ी सी स्ट्रिक्टनेस या डिसिप्लिन नहीं बताई, so people may take undue advantage, जिससे कंपनी को भी लॉस होगा, हम भी असंतुष्ट रहेंगे। तो डिसिप्लिन के नाते ये duality with good intention, there is no harm, this is justifiable.
okay बिल्कुल ब्रदर। ब्रदर आज के एपिसोड में मुझे सबसे अच्छी बात ये लगी कि अगर हम सभी तारों को जोड़ें तो एक बात निकलती है कि अगर किसी भी चीज़ को आप परोस रहे हो तो आप सही तरीके से परोसोगे तो ही सामने वाला बंदा निश्चिंत होकर और प्यार से खाएगा।
बिल्कुल।
लेकिन अगर उसकी परोसने का तरीका ऐसा है, प्रेजेंटेशन अच्छी नहीं है, तो वो खाना भी टेस्टी नहीं लगेगा।
बिल्कुल, and your intention behind presentation is very very important.
Very very important.
Your intentions are pure, तो सामने को डिसिप्लिन में लाने के लिए एक शिक्षक थोड़ा सा अपना जो है सीरियस रूप दिखाता है।
Right.
सो थोड़ा सा, मैं ऐसे नहीं कह रहा हूँ कि आप एग्रेसिव हो जाइए, एकदम you know अमर्यादित होकर आप ड्रामाफिकेशन कीजिए, नॉट एट ऑल।
right.
एक मर्यादा असर्टिव होके ईमानदारी के साथ अगर रखते हैं तो उसका इफेक्ट भी होता है और लोगों को भी वही वाइब्रेशन जाते हैं, क्योंकि आपके इंटेंशन प्योर है तो लोगों को भी ये वाइब्रेशन जाते हैं कि यस थोड़े से सीरियस लग रहे हैं, I think I am crossing my boundary, now I should be in a proper way.
Right in a way आप कह रहे हैं असर्टिव होकर के you know जी right absolutely brother. Thank you so much brother for all the knowledge. Om Shanti.
Om Shanti.